तो जय हिंद दोस्तों, इंश्योरेंस सीखो डॉट कॉम पर I C thirty eight short study in Hindi के पार्ट 4 में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो से पहले भी मैंने उस वीडियो में आपको कहा था कि सब्सक्राइबर बहुत कम आ रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे के पार्ट में चलते हैं। तो चलो चलें। तो दोस्तों, आज का टॉपिक है हमारा अंडरराइटिंग। अंडरराइटिंग का बेसिक कंसेप्ट क्या है? अंडरराइटिंग का मतलब होता है बीमा लेखन। बीमा लेखन मीन्स, अ, किसी भी लाइफ को जब हम उसको इंश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं तो उसके ऊपर कितने रिस्क हैं, क्या उसकी प्राइसिंग है, रिस्क सिलेक्शन करना और उसकी प्राइसिंग करना, इस प्रोसेस को बोलते हैं अंडरराइटिंग। फर्स्ट, सबसे पहले यही क्वेश्चन आ जाएगा आपको, अंडरराइटिंग का मीनिंग क्या है, रिस्क सिलेक्शन एंड प्राइसिंग। ठीक है, इसको अब थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। अंडरराइटिंग का पर्पस क्या है, अंडरराइटिंग क्यों की जाती है? उसका पर्पस सबसे पहले है टू प्रिवेंट एंटी सिलेक्शन और सिलेक्शन अगेंस्ट द इंश्योरर। कोई भी गलत सिलेक्शन या कोई भी सिलेक्शन हम कर रहे हैं इंश्योरर के बेनिफिट में होनी चाहिए, राइट लाइफ होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि हम कोई गलत लाइफ का इंश्योरेंस सिलेक्ट कर लें कम प्राइस पे और वो इंश्योरर को लॉस करे। To classify risk and ensure equity among risk, ये अंडरराइटिंग का प्रोसेस है। ठीक है, अंडरराइटिंग अब दो लेवल पे की जाती है। एक तो होती है फील्ड लेवल पे, जिसको हम प्राइमरी, प्राइमरी लेवल भी बोलते हैं, ठीक है। दूसरी होती है अंडरराइटिंग डिपार्टमेंटल लेवल पे। अब मैं इनका डिफरेंस बताता हूँ। अंडरराइटिंग जो फील्ड लेवल पे होती है या प्राइमरी लेवल पे होती है, वो हमारी की जाती है बाय agent, इंश्योरेंस को जो बेच रहा है फील्ड में उसके द्वारा की जाती है। ठीक है, तो हमारा प्राइमरी अंडरराइटर कौन हो गया? Agent. Agent is a primary underwriter. क्यों प्राइमरी क्यों? क्योंकि agent जिसका बीमा कर रहा है, जिससे वो उससे मिलता है, उसको जानता है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है, तो सबसे पहले उसको पता है कि वो, वो पर्सन बीमार है या उसकी कोई सब स्टैंडर्ड है या उसकी लाइफ पे कोई है, वो रिस्क है, तो वो agent को पता होता है, वो उसको पता चल जाते हैं। तो सबसे पहले वही अंडरराइटर है हमारा प्राइमरी लेवल का। सेकेंडरी हमारा है डिपार्टमेंटल लेवल का अंडरराइटर। वो ये वो अंडरराइटर है जो एक ऑफिसर है और जो उसको देख के सिलेक्ट कर रहा है, उसको पढ़ के, आपके फॉर्म को पढ़ के, फॉर्म का डाटा पढ़ के ये फिर सिलेक्ट कर रहा है, तो वो आ गया अंडरराइटिंग डिपार्टमेंटल लेवल की। ठीक है, अब रिस्क की क्लासिफिकेशन कैसे की जाती है अंडरराइटिंग में? सबसे पहले आती है स्टैंडर्ड लाइफ्स। स्टैंडर्ड लाइफ्स आ गई आम लाइफ, नॉर्मल इंसान जो नॉर्मल ज़िंदगी जी रहे हैं उनके नॉर्मल प्राइसेस, प्राइसेस लगते हैं वो प्रीमियम के लिए। उसके बाद आते हैं प्रेफर्ड रिस्क। कौन कौन से रिस्क को हम प्रेफर कर सकते हैं? जैसे कोई ड्राइविंग करता है डेली, किसी का प्रोफेशनल मार्केटिंग का है, कोई बेल्ट फोर्स में जॉब करता है, जैसे आर्मी, पुलिस सर्विसेज, ये प्रेफर्ड रिस्क उस कैटेगरी में आ जाते हैं, उनके रिस्क के हिसाब से चार्जेस बनते हैं। सब स्टैंडर्ड लाइफ, जिनकी लाइफ जिनकी आगे ज़्यादा सबसे मतलब जिनकी ज़िंदा रहने की जो आगे के चांसेस है वो कम है, उन लाइफ्स को सब स्टैंडर्ड लाइफ्स में हम गिन सकते हैं। जैसे कोई बहुत रिस्की प्रोफेशन है, कोई माइनिंग का काम करते हैं माइंस के अंदर, तो उनके लिए ऑलवेज हेल्थ हैजर्ड बने रहते हैं, तो उस टाइप की लाइफ्स जो आ गई वो सब स्टैंडर्ड लाइफ्स में आ जाती हैं। वो भी एक, एक क्लासिफिकेशन अलग आ जाती है। एक आती है डिक्लाइंड लाइफ्स। डिक्लाइन लाइफ्स वो आ गई जिनको डिक्लाइन ही करना है, जिन लाइफ्स को हम इंश्योरेंस नहीं दे सकते। जैसे कोई बीमार है, कोई डेथ बेड पे है, तो वो डिक्लाइन लाइफ है। प्रेग्नेंट लेडी का इंश्योरेंस नहीं होता, प्रेगनेंसी डिलीवरी के बाद छः मंथ्स के बाद, सिक्स मंथ्स के बाद, आ, कुछ केसेस में थ्री मंथ्स के बाद भी इंश्योरेंस मिल सकता है, लेकिन during the pregnancy pregnant lady को इंश्योरेंस नहीं मिलता, वो डिक्लाइन लाइफ में आ जाता है, ठीक है। तो उस टाइप के केस जो होते हैं उनको डिक्लाइन कर दिया जाता है या उनको पोस्टपोन कर दिया जाता है, ठीक है। मेथड ऑफ अंडरराइटिंग दो होते हैं, एक जजमेंट मेथड, एक न्यूमेरिकल मेथड, जिसमें कुछ कैलकुलेशन, कुछ फार्मूला लगा के अंडरराइटिंग की जाती है, ठीक है। अंडरराइटिंग बेसिकली आ गया किसी भी पर्सन के अगेंस्ट उसके रिस्क को क्लासीफाई करना कि उस पर क्या रिस्क है और उस रिस्क के हिसाब से उससे पैसे लेने, वो ये आ गया अंडरराइटिंग, ठीक है। अब अंडरराइटिंग में डिसीजन क्या क्या होती है, ये नहीं है कि किसी ने फॉर्म भर के दे दिया, प्रपोजल फॉर्म आ गया किसी कस्टमर का तो उसको इंश्योरेंस पॉलिसी मिलनी मिलनी है। ये डिसीजन जो है अंडरराइटिंग में डिसाइड किए जाते हैं कि उसको क्या करना है। सबसे पहला डिसीजन क्या होता है इसमें, accept at ordinary rates O R, ordinary rates O R, ये नॉर्मल रेट्स पे उस लाइफ को एक्सेप्ट कर लिया जाए और इंश्योरेंस उसको दे दिया जाए, ठीक है। दूसरा डिसीजन ये हो सकता है कि अगर उसमें कुछ रिस्क है या कुछ भी कोई थोड़ा लग रहा है, जैसे कोई बेल्ट फोर्स या ड्यूटी के दौरान कवर चाहता है, कोई आर्मी में जॉब करने वाला, बीएसएफ में, इस टाइप की, तो एक्सेप्टेंस विद एन एक्स्ट्रा, उनसे थोड़े ड्यूटी के दौरान कवर के लिए थोड़े से चार्जेस एक्स्ट्रा एक्सेप्ट कर लिए जाते हैं, तो उनका इंश्योरेंस एक्सेप्ट कर लिया जाता है, ठीक है। ये डिसीजन भी हो सकता है। Acceptance with a lien on the sum assured, sum assured में कुछ चेंजेस करके कि इतना सपोज अगर कोई अप्लाई कर रहा है मुझे ट्वेंटी फाइव लाख का इंश्योरेंस चाहिए और उसकी कैपेसिटी उतनी नहीं बन रही, उसकी ह्यूमन लाइफ वैल्यू उतनी नहीं बन रही, तो सम अश्योर्ड को डिक्लाइन, उसको ट्वेंटी लाख का दे सकते हैं। इस टाइप से सम अश्योर्ड में थोड़ी चेंजेस करके एक्सेप्ट कर सकते हैं। Acceptance with a restrictive clause, अगर कोई लाइफ रिस्की लग रही है, जैसे कोई लग रहा है कि ये मेंटल पेशेंट है या सुसाइड कर सकता है या इस टाइप का, उसमें कुछ कंडीशन रख के रिस्ट्रिक्टिव क्लॉज लगा के तो तब भी एक्सेप्ट कर सकते हैं अंडरराइटिंग में। और डिक्लाइंड और पोस्टपोन, वो जो मैंने आपको पीछे एग्जांपल बताई कि वो कुछ ऐसे केस आ जाते हैं जैसे फीमेल्स में प्रेगनेंसी वाला, उस उस टाइम पे इंश्योरेंस नहीं दिया जा सकता। हाँ, अगर किसी फीमेल की पहले से पॉलिसी चल रही है, उस पीरियड के बीच में उसकी प्रेगनेंसी आती है, तो वो अलग अलग केस आ जाता है, पर ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी उसने नया प्रपोजल देना है इंश्योरेंस के लिए, वो जहाँ तो डिक्लाइन होगा जहाँ उसको पोस्टपोन किया जाएगा। ये वो वाले केस आ गए अंडरराइटिंग डिसीजन में। ये ये सारे पांच के पांच डिसीजन है, अंडरराइटर इन डिसीजन में से कुछ भी दे सकता है, वो उस, उसके ऊपर डिपेंड है। अच्छा, अंडरराइटिंग एक तो नॉन मेडिकल टाइप की आ जाती हैं। नॉन मेडिकल में क्या होता है, a large number of life insurance proposal may typically get selected for insurance without conducting a medical examination to check the insurability of the life to be insured. वो केसेस जिनमें हम किसी भी नॉर्मल आदमी का विदाउट किसी मेडिकल एग्जामिनेशन के उसकी एज, हाइट, वेट, इनकम के हिसाब से उसको नॉर्मली हम एक वैल्यू तक का इंश्योरेंस दे देते हैं। उसमें कोई मेडिकल टेस्ट नहीं करते, उसमें कोई उसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं मांगते। उसमें ये ये जो केसेस हैं ये नॉन मेडिकल अंडरराइटिंग के अंडर आ जाते हैं। और वो केसेस जिनमें हाई सम अश्योर्ड होता है या जिनमें खतरा होता है कि ये इंसान बीमारी में बीमारी से ग्रस्त हो सकता है जल्दी, इस टाइप का प्रोफेशन है, तो वो उनका मेडिकल टेस्ट लिया जाता है, उसके बेस पे उनकी अंडरराइटिंग की जाती है, वो आ गए मेडिकल अंडरराइटिंग के अंदर। ठीक है, अब कौन कौन से फैक्टर अंडरराइटिंग में कंसीडर किए जाते हैं? ठीक है, factor like income, occupation, lifestyle and habits, ठीक है, मॉरल हैजर्ड, ये सारे जो हैं फाइनेंशियल अंडरराइटिंग का पार्ट है। ये सब अंडरराइटिंग के टाइम पे देखे जाते हैं। तो अगर हेल्थ से रिलेटेड कुछ है उसमें मेडिकल एग्जामिनेशन टेस्ट होता है, उसको मेडिकल अंडरराइटिंग बोल देते हैं, मैंने पहले बताया। ठीक है, अब होता क्या है कि ऑक्यूपेशनल हैजर्ड जो होते हैं वो किन किन कहाँ कहाँ से आ सकते हैं। ऑक्यूपेशनल हैजर्ड में क्या आता है, सबसे पैसे पहले एक्सीडेंटल हैजर्ड, जैसे कोई ड्राइवर है, प्रोफेशनल ड्राइवर है, बड़ी गाड़ी चलाता है, जैसे ट्रल ट्रक, ट्रेलर्स, तो वो ऑलवेज एक्सीडेंटल का हैजर्ड उन पे बना रहता है। ठीक है, वो ऑक्यूपेशनल हैजर्ड आ गया एक टाइप का। माइन वर्कर्स की मैंने एग्जांपल दी थी, उनके लिए ऑलवेज हेल्थ का हैजर्ड बना रहता है। मॉरल हैजर्ड आ गया। मॉरल हैजर्ड वो चीज़ आ गई, अगर कोई इंसान किसी को पता है कि ठीक है मेरा इंश्योरेंस है और वो जानबूझ के इंश्योरेंस होने की वजह से रिस्क उठाता है, वो मॉरल हैजर्ड में आ, जा, आ जाता है। इसका भी क्वेश्चन आ जाता है कभी कभी कि मॉरल हैजर्ड क्या होता है। मॉरल हैजर्ड यही होता है कि इंसान को इंश्योरेंस लेने के बाद उसका जो नॉर्मल बिहेवियर है वो चेंज हो जाता है और वो अपने प्रोफेशन पे या काम में ज़्यादा रिस्क उठाना शुरू कर जा, कर जाता है। उसका रीज़न यही होता है, वो बोलता है कि ठीक है मेरा इंश्योरेंस है, घर वालों को तो मिल ही जाएगा कुछ ना कुछ, वो वो कैटेगरी मॉरल हैजर्ड में आ जाती है। ठीक है, अब मेडिकल फैक्टर में क्या क्या कंसीडर किया जाता है, जो मेडिकल अंडरराइटिंग की जाती है उसमें क्या क्या देखा जाता है। पर्सनल हिस्ट्री, ठीक है, इसमें जो मेंटल हेल्थ या प्रोफेशन या कुछ भी ये चीज़ें आ जाती हैं। पर्सनल करैक्टरिस्टिक्स जिसमें हाइट और वेट देखा जाता है कि ओवर वेट तो नहीं है या लो वेट तो नहीं है बहुत ज़्यादा, बीपी की प्रॉब्लम्स, ये पल्स वगैरह, ये सारी पर्सनल करैक्टरिस्टिक्स में आ गई। अपीयरेंस कैसी है, देख एबनॉर्मल बंदा जो होता है, इंसान जो होता है, वो देखने से पता चल जाता है ये कुछ एबनॉर्मल है। पर्सनल और फैमिली हिस्ट्री, कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जो जेनेटिक वाइज मूव करती जाती है आगे, जैसे ए, सबसे पहले डायबिटीज़। तो फैम जब भी हम प्रपोजल फॉर्म भरते हैं उस पर एक कॉलम हुआ होता है हमेशा फैमिली हिस्ट्री का। तो फैमिली हिस्ट्री भी कस्टमर से हमने एजेंट्स ने लेनी होती है और वो फैमिली हिस्ट्री देख के भी अंडरराइटिंग होती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर कोई किसी फैमिली में किसी कस्टमर का फैमिली में दो दिखाया गया कि दो तीन डेथ्स जो हैं डायबिटीज़ की वजह से हो रही हैं, तो इसका मतलब वो उस फैमिली में डायबिटीज प्रोन का होने का बहुत चांसेस है उस कस्टमर के। तो वो ये सब चीज़ें मेडिकल अंडरराइटिंग में इफ़ेक्ट करती हैं, ये उनमें कंसीडर की जाती हैं। तो दोस्तों ये आ गया, अब नेक्स्ट हमारा आ गया क्लेम। क्लेम क्या होता है? सबसे पहले क्लेम क्या होता है आप सोचिए, आप क्लेम क्या, क्लेम का सुन के आपके दिमाग में सबसे पहले क्या आया, ठीक है। अब मैं बताता हूँ क्लेम क्या है। A claim is a demand that the insurer should make good the promise specified in the contract, ठीक है। क्लेम एक डिमांड है, किसके अगेंस्ट डिमांड है? इंश्योरेंस के अगेंस्ट एक डिमांड है जो कस्टमर कर रहा है कि हाँ भाई आपने एक प्रॉमिस किया था कि हमारा लॉस होगा तो आप कंपनसेट करेंगे, तो अब वो टाइम आ गया है, कंपनसेट करो, ठीक है। क्लेम ये है, क्लेम इज़ ए डिमांड, ठीक है, अपना वादा पूरा करने की एक डिमांड है, उसे क्लेम बोला जाता है, ठीक है। जब किसी की डेथ हो जाती है, किसी कस्टमर की डेथ हो जाती है, इंश्योर्ड पर्सन की डेथ हो जाती है, तो उस टाइम पे जो क्लेम आता है उसको बोला जाता है डेथ क्लेम, ठीक है। ये सिर्फ डेथ के टाइम पे राइज होता है। सर्वाइवल क्लेम क्या होता है कि जब किसी की मेच्योरिटी हो जाती है, वो उसकी डेथ नहीं हो रही, कस्टमर की डेथ नहीं हो रही, वो पॉलिसी उसकी मेच्योर होगी, तो उसको सर्वाइवल क्लेम दिया जाता है, ठीक है। इसका मतलब है इंश्योरेंस में क्या है, इंडोमेंट प्लान्स में अगर किसी कस्टमर की डेथ हो रही है तब भी क्लेम मिलेगा, अगर नहीं हो रही है तब भी क्लेम मिलेगा, ठीक है। क्योंकि नहीं नहीं हो रही है तो सर्वाइवल क्लेम मिलेगा, अगर हो रही है तो डेथ क्लेम मिलेगा, ठीक है।
ये चीज़ आ गई, claim can be a survival claim और ए डेथ क्लेम, ठीक है। अब टाइप ऑफ क्लेम्स क्या है, क्लेम, क्लेम किन किन चीज़ों को बोला जाता है। सर्वाइवल बेनिफिट जो पीछे बताया, मेच्योरिटी पे या कुछ भी, जैसे कि प्लान्स में मनी बैक आते हैं उनको सर्वाइवल बेनिफिट बोला जाता है, ये भी क्लेम में आते हैं। सरेंडर ऑफ पॉलिसी, सरेंडर भी क्लेम में आता है। आप सोचेंगे ये कैसे आता है कि ठीक है भाई, सरेंडर का मतलब ही यही है कि ठीक है अब मैंने जितनी पॉलिसी चला दी, अब इसके आगे मैं पॉलिसी नहीं चला सकता, जो मेरे पैसे बने हैं, जितना भी अमाउंट बना मुझे दे दो, ठीक है। वो सरेंडर, सरेंडर पॉलिसी वो भी डिमांड है, एक क्लेम है वो भी, ठीक है। राइडर बेनिफिट, राइडर हो आपको पता है एडिशनल बेनिफिट होता है जो पॉलिसी के साथ लिया गया है, तो उसकी डिमांड करना ये भी क्लेम है। मेच्योरिटी हुई है क्लेम है, डेथ हुई है तब भी क्लेम है, ठीक है। अब डेथ को आगे दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, अर्ली और नॉन अर्ली, ठीक है। अब नाम से पता चल जाता है अर्ली का मतलब जल्दी, less than three year policy duration, policy लेने के तीन साल के अंदर अंदर अगर किसी की डेथ हो जा हो रही है, किसी की डेथ की मीनिंग हमारा यहाँ पे है कस्टमर की डेथ जिसने इंश्योरेंस लिया है, ठीक है, उस डेथ को हम early death insurance death claim बोलेंगे, ठीक है, अर्ली। तो अगर तीन साल के बाद हो रही है, पॉलिसी लेने के तीन साल के बाद हो रही है, तो वो नॉन अर्ली की कैटेगरी में आता है। अब देखिए अर्ली और नॉन अर्ली क्यों आ रहा है, क्योंकि जब भी अर्ली क्लेम अराइज होता है, तीन साल के अंदर अंदर कस्टमर की डेथ होती है, तो क्या करती है कंपनी, एक फील्ड लेवल पे इंक्वायरी करती है उस क्लेम के बारे में। अगर कोई भी फॉल्ट पाया गया, कोई धोखाधड़ी पाई जाए, तो वो क्लेम रिजेक्ट हो जाता है, इसलिए अर्ली की कैटेगरी आ गई। हाँ, इन केस नॉन अर्ली, तीन साल हो गए हैं पॉलिसी चले हुए, उसके बाद डेथ क्लेम आता है, तो उस केस में इंक्वायरी नहीं की जाती, उसमें क्लेम देना ही होता है अपनी लीगल फॉर्मेलिटीज़ पूरी करके, ठीक है। ये आ गया क्लेम्स का। अब क्वेश्चन यहाँ से आता है कि in case death claim arise हुआ है तो को क्या क्या फॉर्म्स जो हैं कस्टमर से सबमिट करवाने हैं, ठीक है। देखो ये बहुत आसान है, इसको समझना है आपने सिर्फ। अगर डेथ क्लेम आया है, डेथ क्लेम मिलेगा नॉमिनी को, क्योंकि पॉलिसी होल्डर तो मर गया, डेथ हो गई उसकी, ठीक है। अब डेथ क्लेम नॉमिनी को मिलेगा तो सबसे पहले क्या लगेगा, क्लेम फॉर्म बाय नॉमिनी, ठीक है। नॉमिनी एक क्लेम फॉर्म भर के देगा। सेकंड डॉक्यूमेंट क्या लगेगा, सर्टिफिकेट ऑफ बरियल और क्रीमेशन, जिसको डेथ सर्टिफिकेट बोला जाता है। बरियल मतलब दफनाया उसको, क्रीमेशन जलाया, संस्कार किया, ठीक है। उस चीज़ का सर्टिफिकेट एक वो भी लगाया जाएगा, जनरली नॉर्मली जिसको डेथ सर्टिफिकेट बोला जाता है, ठीक है। ट्रीटिंग फिजिशियन सर्टिफिकेट, अगर उसकी डेथ हुई है, कोई ट्रीटमेंट लिया ही होगा, किसी ने बचाने की कोशिश की होगी, हॉस्पिटल लेके गए होंगे, जिस फिजिशियन ने उनका ट्रीटमेंट किया या कुछ भी उनको बेसिक ट्रीटमेंट दिया, उसका सर्टिफिकेट लगेगा एक। इसका फॉर्मेट ये हर इंश्योरेंस कंपनी का अलग अलग फॉर्मेट होता है अपने सर्टिफिकेट्स का, वो हमें अपनी कंपनी से मिलता है। जैसे मैं एल आई सी की एग्जांपल लेके चल रहा हूँ, तो वो एल आई सी वाले हमें ऑफिस से देते हैं, ठीक है।
उसके बाद आ गया हॉस्पिटल सर्टिफिकेट, वही वही चीज़ आ गई, ये फिजिशियन का सर्टिफिकेट था, वो हॉस्पिटल का सर्टिफिकेट आ गया, सेम चीज़ आ गई। कई केसेस में ये अलग अलग बनता है, कई इसमें सेम ही एक ही से काम होता है, ठीक है। उसके बाद आ गया एम्प्लॉयर सर्टिफिकेट। एम्प्लॉयर सर्टिफिकेट आ जाता है, कोई गवर्नमेंट जॉब करता है उसके ऑफिस से वो सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, हाँ ये इंसान यहाँ पे जॉब करता था और अब ये लास्ट टाइम हमारे इसी इस एम्प्लॉय ने इसको देखा है, विटनेस होती है वहाँ पे, और अब ये नहीं आ रहा क्योंकि उसकी डेथ हो गई है, ठीक है। ये भी एक एम्प्लॉय पर्सन के केस में होता है, ये बड़ा इजीली क्रिएट हो जाता है, इसमें कोई डिफिकल्टी नहीं आती। Certified code copies of police report in case of death by accident. देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है copies of police report, not FIR। FIR में तो कुछ भी लिख सकते हैं, अगर किसी का सुसाइड है या कुछ भी है। पुलिस रिपोर्ट जिसको बोला जाता है वो फाइनल रिपोर्ट होती है जो पुलिस सबमिट करती है कोर्ट में कि इसकी डेथ कैसे हुई है, हमारे इन्वेस्टिगेशन में क्या क्या आया है, उस चीज़ की कॉपीज़ जो हैं वो भी लगाई जाती हैं इन केस ऑफ एक्सीडेंट, क्योंकि एक्सीडेंट का हमेशा मैक्सिमम केसेस में क्या होता है कि वो राइडर लिया होता है लोगों ने, उसमें डबल बेनिफिट मिलना होता है, तो उसमें एक्सीडेंट का भी मेंशन किया करना पड़ता है, ठीक है। ये आगे सारे डॉक्यूमेंट्स जो एक नॉमिनी ने डेथ क्लेम के लिए देने होते हैं, ये बहुत ईजी है इसको समझना। चलिए आगे चलते हैं हम। तो दोस्तों ये हमारा अब एक लास्ट टॉपिक है इस पूरे ट्यूटोरियल का। इस टॉपिक का नाम है ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म। देखिए इसका मतलब क्या होता है, ग्रीवियंस का मीनिंग है शिकायतें, रिड्रेसल का मतलब है ठीक करना, मैकेनिज्म का मतलब आ गया कि ऐसा सिस्टम कोई, ठीक है, शिकायतें ठीक करने का, जल्दी से जल्दी शिकायतें सॉल्व करने वाला सिस्टम, ठीक है। ये क्या था, ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म जो है वो IRDA की गाइडलाइन से बनाया गया है। ये हर कंपनी को गाइडलाइन है कि क्योंकि जो भी Insurance sector में कंपनीज काम कर रही है उनके बहुत सारे कस्टमर होंगे, जितने ज़्यादा कस्टमर है तो कंप्लेंट्स भी ज़्यादा होंगी, तो हर कंपनी को एक IRDA से इंस्ट्रक्शन है जल्दी से जल्दी कस्टमर की कंप्लेंट्स को सॉल्व करना है, उनका कोई सोल्यूशन बनाना है, कस्टमर सफ़र ना हो, ठीक है। ये हर कंपनी को करना पड़ेगा। अब IRDA क्या ही इंस्ट्रक्शन है कि हर कंपनी अपना एक IGMS बनाए। IGMS मतलब इंटीग्रेटेड ग्रीवियंस मैनेजमेंट सिस्टम बनाए। इसका मीनिंग होता है, इंटीग्रेटेड का मतलब होता है फास्ट, असरदार, फास्ट या असरदार बोल सकते हैं हम, ग्रीवियंस शिकायतें, मैनेजमेंट सिस्टम शिकायतों को मैनेज करने वाला सिस्टम, ठीक है, IGMS। IRDA has launched ID, IGMS with act as a central repository of insurance grievance data and as a tool for monitoring grievance redressal in the industry. वही चीज़ जो मैं बोल रहा था, ठीक है, ये IRD IRDA के प्रेशर से ही ये हर कंपनी को मेंटेन करनी पड़ती है। और ये IGMS काम कैसे करता है, ये काम करता है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के ऊपर, ठीक है। अब ये जो 1986 कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है, इसमें अमेंडमेंट जो है वो 2002 में लाई गई थी। सारे रूल्स जो हैं वो आज टू 2002 वाले ही यूज़ किए जाते हैं। ये क्वेश्चन कई बार आ जाता है कौन से कौन से एक्ट ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म जो है कौन से एक्ट के अकॉर्डिंग काम करता है, तो उसका आंसर है ये कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986, ठीक है। ये एक्ट किस लिए पास किया गया था? कस्टमर्स को बेटर सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए, कोई उनको लूट ना सके, कोई कुछ उनका नुकसान ना कर सके, ठीक है। तो अब ये कैसे काम करता है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट? इसमें क्या होता है, इसमें होता है, इसमें होते हैं जुडिशियल चैनल्स। जुडिशियल चैनल्स सबसे पहले हमारा इसमें चैनल आ जाता है डिस्ट्रिक्ट फोरम, सेकंड आ जाता है स्टेट फॉर स्टेट कमीशन, थर्ड आ जाता है नेशनल कमीशन, ठीक है। अब वही चीज़ जो मेरे मुंह से निकली थी, आपको पेपर में क्वेश्चन भी ऐसे आता है और आपको कंफ्यूज किया जाता है। उसमें क्वेश्चन पूछा जाता है, उसमें ऑप्शन दिए जाते हैं district forum, state forum, national commission, पर इनके नाम आप बिल्कुल सही तरीके से याद रखिए। डिस्ट्रिक्ट, सिर्फ डिस्ट्रिक्ट वाले में फोरम है, बाकी कमीशन है, ठीक है। हम स्टेट फोरम टिक कर देंगे तो वो आंसर गलत होगा, उसमें आंसर होगा स्टेट कमीशन, ठीक है। अब इनके बारे में पढ़ते हैं, मैं आपको समझा देता हूँ उनको याद कैसे रखना है। अब डिस्ट्रिक्ट फोरम क्या है? डिस्ट्रिक्ट फोरम जो है establish by a state government in each district. ये हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक कोर्ट सेटअप किया गया है जो कस्टमर्स के बेनिफिट को प्रिजर्व रखने के लिए सुनवाई करता है, ठीक है, जिसमें केसेस चलते हैं कंज्यूमर्स के, उसको बोला जाता है डिस्ट्रिक्ट फोरम। ये स्पेशल जुडिशियल कोर्ट होती हैं, ठीक है, ये नॉर्मल वो वाली कोर्ट नहीं होती। उसके बाद क्या है, स्टेट कमीशन क्या है, ये हर एक स्टेट में एक होगा। डिस्ट्रिक्ट फोरम हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक होगा, स्टेट कमीशन पूरी स्टेट में एक होगा। इसको भी स्टेट गवर्नमेंट ही सेटअप करती है हर एक स्टेट में, ठीक है। उसके बाद आ गया नेशनल कमीशन, ये पूरे इंडिया नाम से पता चल जाता है, ये पूरे नेशनल पे पूरे इंडिया में एक होगा और इसको सेटअप करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। अब इनमें कंप्लेंट्स की लिमिट क्या है, ठीक है। अब डिस्ट्रिक्ट फोरम जो है वो complain where value of goods और services and the compensation claimed is up to twenty lakh. बीस लाख तक की जो वैल्यू होगी किसी कंप्लेन की, किसी की पॉलिसी पाँच लाख की है, आठ की है, दस की है, बारह, अठारह की है, तो उसकी जो भी कंप्लेन होगी या सुनवाई होगी वो डिस्ट्रिक्ट फोरम में उसका होगी, ठीक है। अगर बीस लाख से ऊपर उसकी वैल्यू है, ट्वेंटी लाख से लेके ट्वेंटी लाख से लेके हंड्रेड लाख, एक करोड़ तक की अगर उसकी वैल्यू है कंपनसेशन की या कोई कंप्लेन की या कुछ भी, तो उसका केस जो है वो स्टेट कमीशन में चलाया जाएगा, वो डिस्ट्रिक्ट फोरम में नहीं चलाया जाएगा। और इन केस सौ हंड्रेड लैक्स मतलब एक करोड़ से ऊपर की अगर कोई केस है, कोई वैल्यू है या कोई क्लेम है, तो उसका जो केस है वो नेशनल कमीशन में चलाया जाएगा, नेशनल कमीशन उसकी सुनवाई करेगा। ये आगे जुडिशियल चैनल्स, इनकी लिमिट कौन सी, कौन से कौन से लेवल पे कहाँ कहाँ ये प्रेजेंट है, ठीक है। अब क्या होता है कि आईजीएमएस में जुडिशियल चैनल्स, ये तो आगे कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर कौन से कौन से चैनल्स हैं। अब हम पढ़ेंगे कि एक और ऑप्शन है कोर्ट से पहले, वो है इंश्योरेंस ओम्बड्समैन। ओम्बड्समैन का क्या मतलब है? लोकपाल। अपना पीछे लोकपाल का काफ़ी सुना होगा। इंश्योरेंस ओम्बड्समैन, बीमा लोकपाल। ओम्बड्समैन कौन है? ये एक मिडल मैन है इंश्योरर और इंश्योर्ड के बीच। इंश्योरर मीन्स कंपनी और कस्टमर के बीच में, जो एक मीडिएटर का काम करता है। मीडिएटर तो दोनों की तरफ से शिकायतें सुनता है और एक मीडियम वे निकालने की कोशिश करता है जिसमें ना कस्टमर का लॉस हो ना कंपनी का लॉस हो। The decision of the ombudsman whether to accept और reject the complain is final. ये ओम्बड्समैन का ही डिसीजन होता है कि वो किस कंप्लेन को सिलेक्ट करेगा या रिजेक्ट करेगा, ठीक है। ऐसे नहीं है कि कोई भी छोटी मोटी छुटपुट कंप्लेन उठाई तो ओम्बड्समैन के पास बंदा चला जाए। तो ये आ गया, ठीक है। इसमें क्वेश्चन क्या आता है ओम्बड्समैन का कि ओम्बड्समैन का एरिया कितना होता है, कितने एरिया में सुनवाई करता है, वो नेशनल लेवल पे होता है, स्टेट लेवल पे होता है या डिवीजन लेवल पे होता है, या उनका कोई स्पेसिफाइड डिक्लेयर्ड एरिया होता है। तो इसका आंसर आएगा स्पेसिफाइड डिक्लेयर्ड एरिया होता है इनका, ठीक है। स्टेट स्टूट वाला इनका कोई वो चक्कर नहीं होता। अब ये आ गया, complaints can be made to the ombudsman if, ombudsman के पास कंप्लेन कब जा सकती है? सबसे पहले आ गया, the complainant had made a previous written representation to the insurance company and the insurance company had, ठीक है, क्या है, कंप्लेन करने वाले ने रिटर्न में एक अपनी इंश्योरेंस कंपनी को कंप्लेन कर दी रिटर्न में। देखिए जो भी होगा वो रिटर्न में ही होगा प्रोसेस के अकॉर्डिंग। और इंश्योरेंस कंपनी ने क्या किया, सबसे पहला reject the complain, complain reject कर दी, तो इन, इंसान ओम्बड्समैन के पास जा सकता है, ठीक है। या फिर the complainant had not received any reply within one month, ठीक है, एक मंथ के अंदर अंदर कंप्लेनेंट को कोई रिप्लाई नहीं मिला, कंप्लेन करने वाले को कोई रिप्लाई नहीं मिला कंपनी से, तो वो ओम्बड्समैन के पास जा सकता है, ठीक है। ये दूसरा पॉइंट आ गया, the complainant is not satisfied with the reply given by the insurer. ये दोनों कंडीशंस नहीं हुई, रिजेक्ट भी नहीं की कंपनी ने, उनको रिप्लाई भी एक मंथ के अंदर आ गया, लेकिन रिप्लाई जो है वो क्लियर नहीं है, कस्टमर को पसंद नहीं आया या वो सेटिस्फाई नहीं है उस रिप्लाई से, तब भी ओम्बड्समैन के पास जा सकते हैं। अब ये थर्ड पॉइंट इसको याद रखिए, यहाँ से क्वेश्चन आता है, the complainant is made within one year from the date of rejection by the insurance company. ये जो ऊपर आ गया रिजेक्ट कर दी कंप्लेन, इस रिजेक्शन के एक साल के अंदर अंदर ओम्बड्समैन के पास जाया सक जाया जा सकता है, एक साल के बाद वो भी ओम्बड्समैन के पास नहीं जा सकते, ठीक है। अब लास्ट पॉइंट क्या है, the complaint is not pending in any court और कंज्यूमर फोरम और इन आर्बिट्रेशन। जो पीछे हमने कोर्ट पढ़े, जुडिशियल चैनल पढ़े, उनमें से किसी भी कोर्ट में, किसी भी जुडिशियल चैनल में उस कंप्लेंट का केस नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो जुडिशियल चैनल है, जो जज वाला डिसीजन है, वही सबसे ऊपर होता है, उसको माना जाता है। देश में आपको पता ही है सुप्रीम कोर्ट सबसे ऊपर है, कोर्ट कोर्ट वाला चैनल जो है वो ऊपर होता है, उसको माना जाता है। अगर वहाँ पे केस चल रहा है तो ओम्बड्समैन उसमें कुछ नहीं कर सकता, ओम्बड्समैन के पास आप नहीं जा सकते।
ठीक है, ये आ गया कंप्लेंट्स वाला मैकेनिज्म। इसमें जो क्वेश्चन बनते थे मैंने आपको बताया। इसमें एक और क्वेश्चन बनता है कि जो जुडिशियल चैनल है ऊपर जो बताए थे पीछे, national commission, state commission, district forum, उनमें कंप्लेन करनी हो तो कस्टमर की कितनी फ़ीस लगती है। ऑप्शन आता है सौ रुपया, डेढ़ सौ रुपया, हज़ार रुपया, तो और नो फीस। तो इसका आंसर जो आएगा वो आएगा नो फीस। इसमें कोई भी किसी भी तरह की फ़ीस नहीं लगती कंप्लेन करने के लिए, वो बिल्कुल फ्री होता है। एक simple written, hand written application चलती है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये आपको मैंने जितना स्टडी करवा दिया ये फोर पार्ट्स में, आप आराम से फोर्टी प्लस मार्क्स इसमें ले सकते हो अगर इसको ध्यान से पढ़ा हो। ठीक है, ये मैं इसको ट्राइड कर चुका हूँ, टेस्टेड कर चुका हूँ। मेरे कैंडिडेट्स ने एग्ज़ाम दिया, एक कैंडिडेट ने थर्टी फाइव स्कोर किया तीन वीडियो से, ये फोर्थ वीडियो तब मैंने अपलोड नहीं किया था। दूसरे ने ट्वेंटी सेवन किया, एक ने फोर्टीन भी स्कोर किया, वो फेल हो गए, लेकिन उन्होंने सिर्फ एक ही वीडियो देखा था, एक ही वीडियो से स्टडी की थी, बाकी दो वो स्टडी नहीं कर पाए थे। तो ये गारंटी है आपको, अगर ये आप पूरे चार वीडियोस को देख लें, समझ लें, दो दो बार कम से कम हर वीडियो को देख लें, तो आप आराम से IC 38 exam का ये क्रैक कर जाएंगे। Thank you. तो दोस्तों ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, अब सभी से ये रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, तो और जिनके साथ शेयर करें उनको भी सब्सक्राइब करने के लिए बोलें, क्योंकि डाटा के अकॉर्डिंग मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था, इस टाइम डाटा के अकॉर्डिंग 78% लोग जो व्यू करते हैं उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। आपको पूरा फुल ट्यूटोरियल दिया है, फ्री में दिया है, तो आप प्लीज़ कम से कम सब्सक्राइब तो कर सकते हैं, वो भी फ्री है, सब्सक्राइब करना फ्री है, पता ही होगा आपको। चलो दोस्तों, thank you, फिर मिलेंगे कुछ नए वीडियोस के साथ और नई जानकारी के साथ। Thank you, जय हिंद।